अभी जो आप मार्केट देख रहे हैं ये पटना का बहुत ही अच्छे लोकेशन में Ag Colony मार्केट है और ये बैंक ऑफ बड़ौदा देख रहे हैं। मात्र इस मार्केट से 10 कदम की दूरी पे हम आपको एक बहुत ही शानदार एक ज़मीन दिखाने जा रहे हैं दोस्तों, जिसको देख के कहेंगे आप ज़मीन हो तो ऐसा हो, क्योंकि इसमें आपको दो प्लॉट का ऑप्शन हम देने जा रहे हैं। इसलिए वीडियो अंत तक बने रहिएगा, पूरी जानकारी आपको विस्तार में दे दी जाएगी। और चैनल पे पहली बार आए हैं और अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़मीन, मकान, फ्लैट का वीडियो पटना के अलग अलग लोकेशन में हर दिन देखते रहने के लिए काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दें। एक बार हमारे चैनल पे ज़रूर से ज़रूर विजिट करें दोस्तों, बहुत सारे प्रॉपर्टी का वीडियो ऑलरेडी डाला हुआ है। चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। वीडियो अगर अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिएगा। तो चलिए मैं इस डिटेल बताता हूँ दोस्तों। अभी जो हम लोग रोड पर चल रहे हैं, ये ढलाई रोड दिखाई दे रही है, ये 20 फीट की ढलाई रोड है। मार्केट से देखा आपने कि कितना नज़दीक है। अब बस आप पाँच दस कदम जैसे ही आप अंदर आएंगे तो ये लेफ्ट हैंड साइड में ये रोड अंदर घुस घुस रहा है। मैं बता दूं दोस्तों कि पटना का Ag Colony कनेक्टिविटी काफ़ी अच्छी है। राजीव नगर के तरफ भी आप जा सकते हैं, Ag Colony से आप बेली रोड भी जा सकते हैं और Ag Colony से आप पटेल नगर होते हुए बोरिंग रोड भी जा सकते हैं। उसी मार्केट से देखिए चंद कदम की दूरी पर हम अपने प्रॉपर्टी के पास पहुंच गए हैं दोस्तों। मैं बता दूं दोस्तों, ये चेतना नगर समिति रोड है। जी हाँ, Patel Nagar sorry Ag colony में जो ही आप आते हैं मार्केट से बैंक ऑफ बड़ौदा के सामने, तो ये चेतना नगर समिति है। ये देखिए गेट के अंदर में आपको एक डेमोलिश मकान दिखाई दे रहा है। ये मकान को हम लोग डेमोलिश कर रहे हैं दोस्तों, इसको लैंड में कन्वर्ट कर रहे हैं दोस्तों। जी हाँ, ज़मीन में कन्वर्ट करके हम आपको दो लोग को दे सकते हैं। बेसिकली इसमें अगर एक आदमी लेना चाहे तो उनके लिए भी ये टोटल ज़मीन जो है चौंतीस सौ स्क्वायर फीट है, बट इसमें हमने दो प्लॉट का पार्टीशन किया है। एक प्लॉट का साइज जो है दोस्तों वो है पंद्रह सौ चालीस वर्ग फीट का। जी हाँ, पंद्रह सौ चालीस वर्ग फीट का एक साइज है और एक साइज जो है दोस्तों वो है बारह सौ स्क्वायर फीट का। तो या तो चौंतीस सौ आप पूरा प्लॉट ले सकते हैं या तो आप पार्ट बाई पार्ट में दो प्लॉट हम आप ले सकते हैं। अगर हम पंद्रह सौ चालीस स्क्वायर फीट के अगर प्लॉट की बात करें दोस्तों, तो उसमें जो अगर हम फ्रंट की बात करें, उसकी चौड़ाई की बात करें, उसमें चौड़ाई जो आपको मिलेगी पंद्रह सौ चालीस में चौवन फीट की मिलेगी। जी हाँ, चौवन फीट की चौड़ाई मिलेगी। वहीं अगर गहराई की बात करें, उसके डेप्थ की बात करें तो वो होगा आपको अट्ठाईस फीट का। जी हाँ, अट्ठाईस फीट इसकी गहराई होगी, चौड़ाई जैसा मैंने बताया चौवन फीट का होगा। वहीं अगर इसके हम फेसिंग की बात करें, इसके दिशा की बात करें तो वो मिलेगा नॉर्थ। जी हाँ, उत्तर, जो वास्तु के हिसाब से अच्छा माना जाता है दोस्तों। सनलाइट वगैरह का कहीं कोई इशू नहीं है। वहीं अगर हम रोड की बात करें, जो 20 फीट का रोड आपने कनेक्टिंग दिया था, उससे मात्र आपको थोड़ा दूर चलना है, 12 फीट का रोड है, यानी ये प्लॉट जो होगी आपको 12 फीट के रोड पे होगी दोस्तों। सहूलियत की बात करें तो स्कूल, मार्केट, बैंक्स, मॉल्स आपके मात्र चंद कदम की दूरी पे मिलने जा रहा है दोस्तों। वहीं मैं बता दूं दोस्तों, ये रजिस्ट्री प्लॉट है। अगर किसी किन लोगों को अगर लोन लेना होगा तो लोन की फैसिलिटी भी हम आपको करा के देंगे दोस्तों। प्लॉट काफ़ी अच्छा है दोस्तों, इसीलिए अगर ये प्लॉट आपको पसंद आ रहा है और आप इसकी विजिट करना चाहते हैं और इसका प्राइस जानना चाहते हैं तो स्क्रीन पे हमारे पर्सन का नंबर दिया हुआ है, उनको कॉल करके बाकी की जानकारी विस्तार में ले ले। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट का करना बिल्कुल ना भूलिएगा। आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।